और इदे पूरा देश कह रहा है हर माता बहने कह रही है हर नवजवान कह रहा है फिर एक बार पिर एक बार पिर एक बार चार जून चार सो पार चार जून चार जून चार जून साथियों देश के इतिहास में कभी कभी ऐसे मोके आते हैं जब उस देश के नागिरिकों का एक फैसला अगले सेंकडों वर्षों का भविश्य तै करता है 2024 का ये चुनाव ऐसा ही बड़ा आउसर है ये कोई सामान्य चुनाव नहीं है आप याद करिए कितने दसकों से हमारे देश में जोड तोड वाली सरकारे चली रही थी गटबंदन की मजबूरिया हर किसी के अपने स्वार्थ इस सब में देश का हीट पीछे छुट गए थे कॉंग्रेस के समय में गाउं गरीब किसान मद्दूर महिलाएं युवानों इनका जीना मुश्किल हो गया था हर दीन अख़बारों में या तो गोटालों की खबरे चपती थी या आतंकी हमलों की खबरे आती थी लेकिन 2014 से देश में एक बड़े बदलाव की शुरुवात हुई दसों को बात देश को आप सब जागरुक मत दाताओं ने पूर्णा पहुमत वाली सरकार देश को दी आज भारत समंदर पर बड़े बड़े पूल बना रहा है आज भारत पहाडों में भी सुरंगे बनाकर सीमा की सुरक्षा बढ़ा रहा है अब जब अजबेर से बंदे भारत ट्रेन रप्तार भरती है तो विदेशी भी हरान हो जाते हैं अब राजस्तान में एक से बढ़कर एक एकस्प्रेस वेब बन रहे हैं डेडिक्वेटेड फ्रेट कोरिडोर बन रहे हैं भाजपा के शासन में राजस्तान विकास की नई उचाई की और बढ़ रहा है साथियों कॉंग्रेस जहां रहती है वहां विकास हो ही नहीं सकता कॉंग्रेस ने ना कभी गरीब की परवा की और ना ही कभी वन्चितों शोचितों युवाओं के बारे में सोचा कॉंग्रेस के लिए यही कहा जार सकता है एक तो करेला दूसरे नीम चड़ा एक तो परिवारवादी पार्टी और दूसरा उतना ही प्रस्टाचारी पार्टी आप याद करिए कॉंग्रेस सरकार में राजस्तान को लेकर कैसी खबरे आती थी युवाओं के भविश्चते खिलवाण वाली